नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। दोस्तों, नीरज जी ने गोल्ड जीता है, उनको ढेर सारी शुभकामनाएं, आपको भी ढेर सारी शुभकामनाएं। लेकिन क्या हम ये शुभकामनाएं डिजर्व करते हैं? नीरज जी तो डिजर्व करते हैं क्योंकि उन्होंने बहुत मेहनत की है और वहां पर वो गोल्ड अपने देश को दिलाने में सफल हुए हैं। लेकिन हम किस बात पे इतने खुश हो रहे हैं जहां पर हम अपने बच्चों को खेलने की आज़ादी भी नहीं देते, और अगर कोई आज़ादी दे, दे भी देता है तो वो सीधे एग्जाम्पल देगा NEERAJ CHOPRA का। इवन NEERAJ CHOPRA जी खुद आकर बोल रहे हैं कि मुझे खुद नहीं पता था कि ये सीधे गोल्ड होगा, मैं सीधे गोल्ड माइन हिट करूंगा, वो मैं खुद भी नहीं जानता था। लेकिन हमारे जो आसपास के पड़ोसी होते हैं, घर वाले होते हैं, इन्हें अपने बच्चे से सिर्फ गोल्ड की उम्मीद होती है। वो पहले दिन से अगर स्पोर्ट्स में भेज रहे हैं, सीधे कंपेरिजन होगा तेंदुलकर साहब से, सीधे तेंदुलकर होगा कोहली से, सीधे कंपेरिजन होगा पीवी सिंधु और अब NEERAJ CHOPRA जी से। बिल्कुल हो, ऐसा ही माहौल होता है और ये बहुत गड़बड़ माहौल है अपने समाज का। अब आते हैं स्टॉक मार्केट में, यहाँ पर क्या होता है। देखो, जो NEERAJ CHOPRA जी ने गोल्ड जीता है ना, अगर उन्होंने गोल्ड माइन हिट की है तो यकीन मानिए उसके पीछे इतना संघर्ष है, रूह कांप जाएगी वो संघर्ष आपकी देख करके। लेकिन हमारा मीडिया, ये दो कौड़ी का मीडिया, ये कभी नहीं दिखाएगा कि वो संघर्ष क्या था। कोई बंदा जब कुछ जीत जाता है तो अपने संघर्षों को याद नहीं करना चाहता, इसलिए NEERAJ CHOPRA जी भी नहीं बोलेंगे, या कोई भी बड़ा बंदा, कोई भी बड़ा प्लेयर आकर नहीं बोलता है, वो इग्नोर कर जाता है, चलो छोड़ो अब तो मैं आगे बढ़ गया ना उससे। लेकिन as a family member, as a society, हम सबको ये सोचना पड़ेगा कि उसके पीछे आगों, आग पर चलकर गुजरना पड़ता है अगर गोल्ड जीतना है तो। और बिल्कुल वही कहानी स्टॉक मार्केट में है। देखिए वहां पर तो हमारी कंडीशन काफ़ी ख़राब है, कहाँ चाइना अड़तीस गोल्ड लेकर बैठा है, कहाँ हम एक गोल्ड पे इतने खुश हुए पड़े हैं। प्रधानमंत्री जी, मुख्यमंत्री जी या ढेर सारे लोग एंजॉय कर रहे हैं, प्रोसेस अच्छी बात है, लेकिन हम काफ़ी नीचे हैं उस टेबल में, ये भी हमें ज्ञात होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं स्टॉक मार्केट की। भाई साहब, यहाँ पर जो बंदे आपको प्रॉफिट दिखाने आते हैं उसमें से 95% तो बिल्कुल फेक होते हैं, वो कुछ भी करते हैं, जिस दिन प्रॉफिट होता है उस दिन आपको दिखा देंगे, या कुछ भी ऐसा प्रोसेस होता है, एडिटिंग का भी होता है, उनको मैं हटा रहा हूँ। लेकिन 5% जेन्युइन ऐसे भी लोग हैं जो अपने प्रॉफिट्स को आकर दिखाते हैं और मैं उनका काफ़ी सम्मान भी करता हूँ, अच्छी भी बात है। लेकिन ये एक बुरा इंपैक्ट डालती है हमारी सोसाइटी पर, आ, कम से कम ट्रेडर्स के बीच में, कि कितना आसान है, बाई लगाओ, उसके बाद इतना ऊपर जाए सेल कर दो, बीच का जो आया वो आपका प्रॉफिट हो गया। इसके पीछे का संघर्ष आप नहीं जानते हो, कितने आग के ऊपर चलकर वो बंदा वहां पर पहुंचा है, कितने आसानी से अगर आपको दिख रहा है ना प्रॉफिट है, तो उसने बहुत मेहनत की है दोस्त, बहुत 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 मेहनत की है, सोच भी नहीं सकते, तुम्हारी रातों की नींद हराम हो जाएगी। ये वीडियो आपको कड़वी लग सकती है, मैं बता रहा हूं। NEERAJ CHOPRA ने अगर गोल्ड जीता है तो उसके पीछे इतना संघर्ष है, आप सोच नहीं सकते। कोई जेन्युइन बंदा अगर आपको अपना आकर प्रॉफिट दिखा रहा है, कितने आसानी से वो ट्रेड कर लेता है। बहुत लोग हैं, कम से कम 4-5 लोगों को तो मैं यूट्यूब पे जानता हूं जो एकदम एफर्टलेसली बाजार से अर्निंग कर सकते हैं, क्योंकि उन्होंने अच्छे से बाजार को देखा है, समझा है। वो एफर्टलेसली स्टॉक सिलेक्शन कर सकते हैं, बहुत अच्छे जगह पे स्टॉक को सेलेक्ट कर सकते हैं। आप भी जानते होगे ऐसे 2-4 लोगों को तो आप जानते होगे। मैं फ्रॉडस्टर्स की बात नहीं कर रहा हूं जो जब प्रॉफिट होगा आकर दिखा जाएं, जाएंगे, समझे। मैं जेन्युइन लोगों की बात कर रहा हूं, लेकिन वही जेन्युइन लोग आपको अपने संघर्ष अच्छे से खुलकर कभी नहीं बताएंगे। मैंने रात रात भर क्या क्या किया है, रात रात भर कितना टेक्निकल एनालिसिस किया है, कितना फंडामेंटल्स मैंने पढ़े, कितनी बुक्स मैंने पढ़ी हैं, कितनी रातों की नींद हराम की है, कितने मैंने लॉसेस उठाए हैं, ठीक है, कितनी नींद हराम करके बैठा हूं मैं। क्यों? क्योंकि वो उससे आगे बढ़ चुके हैं। लेकिन हमें ये समझना पड़ेगा कि आसान नहीं है वहाँ तक पहुँच जाना। आज जो हमको उस बंदे में एफर्टलेसली दिखाई दे रहा है कि वो सत्तासी अट्ठासी मीटर फेंक सकता है, तो शुरुआत उसकी आठ मीटर से हुई होगी। आप भी अगर छोटी शुरुआत कर रहे हो, थोड़ा सोच समझ के करो कि भाई साहब अट्ठासी मीटर आप ऐसे ही नहीं फेंक लोगे, उसके लिए शुरुआत आपकी आठ मीटर से होगी। और उन प्रॉफिट्स को देख करके, इस गोल्ड को देख करके हाइपर पॉजिटिविटी मत ला दीजिए अपने अंदर, वरना तकलीफ आपको होगी। अपने बच्चों से उम्मीद आज की करिए, आज वो क्या करने जा रहा है, आज उसने आठ घंटे प्रैक्टिस की या नहीं, चाहे वो पढ़ाई कर रहा हो चाहे वो खेल खेल रहा हो। रिजल्ट पे फोकस जो करेगा वो बर्बाद होगा, चाहे स्टॉक मार्केट में हो। दूसरों का प्रॉफिट देखकर अगर आप उसको कॉपी करने की कोशिश करोगे, सारा पैसा लुटा दोगे। और बिल्कुल वही बात यहां पर है, हीरोज को मत देखो, हीरोज के संघर्ष को देखो। हीरोज को मत देखो, हीरो के संघर्ष को देखो, अदरवाइज आप जीरो हो जाओगे। वीडियो कड़वी लगी हो तो डिसलाइक कर देना, बाकी जो दिल में था वो मैंने आपसे बोला है। और अगर आप फालतू का सेलिब्रेशन कर रहे हो ना इस गोल्ड पर, और फालतू में एक दिन प्रॉफिट हो जाता है उस पर सेलिब्रेशन करते हो ना, बिना लॉजिक के, बिना तरीके के, बिना सेटअप के, तो यकीन मानो ये आपके लिए बहुत बड़ा, बहुत बड़ा खतरा, खतरा साबित होने वाला है। बस यही था दिल में, सोचा आपसे बोल दूं। तो गोल्ड हर कोई डिजर्व करता है, लेकिन जो सबका सेक्रीफाइस होता है, जो सबका एफर्ट होता है ना, वो गोल्ड लायक नहीं होता। तो जरा चेक कर लेना कि आप गोल्ड लायक एफर्ट कर रहे हो या नहीं। प्रॉफिट अगर एफर्टलेसली आता है तो बिल्कुल आता है, लेकिन किसके पास आता है, जरा जांच पड़ताल करिएगा। नमस्कार।